सब्सक्राइबर्स और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर देखना सुरू पर चुक्राइबर्स और आधार स्टीशन में कौन सा आपने इमेल आड़ी रेस्टर किया है अगर आप कही बहुत दिन वाद आप उनना इमेल आड़ी इसको भूल जाते हैं कौन सा इमेल आड़ी अपने आधार में यूज किया हुआ है अगर आपको यह जानना है तो इसको जानना अप आप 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 आसान हो गया है तो आज हम डिसकेशन करेंगे कि आप कैसे पता करें कि आपने कौन सा इमेल आड़ी अपने आधार में यूज किया हुआ है और इसको जानने के लिए आपको करना होगा तो आपको जो जासे आप स्क्रीम देख रहे हैं www.resident.uid.gob.in पर वेरिफाइड इमेल और मॉइल अपर तो आप इस काटागरी में जाएंगे तो वहाँ पर आपको अरम के कहिए आधार केंगरी में आपको आधार सर्विस में वरिफाइ इमेल अब जो वेरिफाइ इमेल आईडी में जाएंगे तो आपको 幾 की पे देख रहा होगा वहाँ पर 12 डिउन आफ़को आधार और उसके साथ में आएगा कि यॉर डेटा इस वेलकम यॉर डेटा इस वेरिफाइड और इंट्रेव यूटीपी नमबर तो आप समझा है यह इमेल आईडी आपका रिस्टेड है और अगर वहां पे स्क्रीन पे आपके आएगा इसका मतलब यह इमेल आईडी आधार करने तो इस तरीके साथ आप जान पहें कौन सी आधार में रेजिटर्ड है और कौन सी नहीं है तो दोस्तोव यह था हमारी पेशकर्स जिसमें हम ने बताए कि आप कैसे अपनी रिज्टर्ड इमेल आईडी को का पता करें आधार में कौ वा दूस्तो को यू सेशने फीडिवेक तो अबसे देएं और सब्स्राइब करना ने बूलें